नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। अभिनेता अमिताभ बच्चन को बॉम्बे हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। प्रतीक्षा बंगले में किसी भी तरह की तोड़फोड़ की कार्रवाई पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने अगले आदेश तक रोक लगा दी है। वहीं प्रवर्तन निदेशालय ने maharashtra के मंत्री नवाब मलिक को मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार किया है। विशेष कोर्ट ने बासठ वर्षीय मलिक को तीन मार्च तक ईडी की रिमांड पर भेजा है। तो संजय लीला भंसाली की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी को रिलीज से एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने फिल्म की रिलीज पर रोक लगाने वाली याचिका खारिज कर दी है। इसी बीच प्रवर्तन निदेशालय की ओर से कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक की गिरफ्तारी के बाद भाजपा प्रदेश राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार के खिलाफ आक्रामक हो गई है। उधर एनसीबी के मुख्य जोन के पूर्व निदेशक समीर वानखेड़े से ठाणे पुलिस ने उनके खिलाफ दर्ज जालसाजी के मामले में आठ घंटे तक की पूछताछ की। तो प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
अभिनेता अमिताभ बच्चन को बॉम्बे हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली है। प्रतीक्षा बंगले में किसी भी तरह की तोड़फोड़ की कार्रवाई पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने अगले आदेश तक रोक लगा दी है। इसके साथ अभिनेता को बीएमसी के सामने अपना पक्ष रखने के लिए समय दिया है। अमिताभ और उनकी पत्नी जया बच्चन ने 20 अप्रैल 2017 को बीएमसी द्वारा जारी नोटिस के खिलाफ बॉम्बे हाई कोर्ट का रुख किया था। इस नोटिस में बीएमसी ने कहा था कि बंगले का कुछ हिस्सा सड़क की लाइन में आता है और बीएमसी उस हिस्से का अधिग्रहण करना चाहता है। इसके जवाब में अमिताभ ने कहा था कि बीएमसी सड़क की दूसरी ओर से इसे आसानी से चौड़ा कर सकती है। बच्चन परिवार की ओर से कहा गया कि 28 जनवरी 2022 तक यानी चार साल नौ महीने में बीएमसी द्वारा नोटिस देने के बाद आगे की कोई कार्रवाई नहीं की गई। ऐसे में हमने समझा कि नोटिस को रद्द कर दिया गया है, लेकिन 28 जनवरी 2022 को बीएमसी के अधिकारियों द्वारा बताया गया कि नोटिस के प्रस्तावों को लागू किया जाएगा और जल्द ही निर्धारित जमीन पर अधिग्रहण किया जाएगा। याचिका में ये भी कहा गया है कि बीएमसी ने अमिताभ बच्चन के आसपास की प्रॉपर्टियों के मालिकों को कोई नोटिस जारी नहीं किया है। ये बीएमसी की कार्रवाई में असमानता दिखाता है। सभी दलीलों को सुनने के बाद जस्टिस आर डी धानुका और एस एम मोदक की बेंच ने अमिताभ बच्चन को बीएमसी के सामने अपना पक्ष रखने के लिए दो हफ्ते का समय दिया है। वहीं बीएमसी छह हफ्ते के भीतर जवाब पर विचार करेगा और तीन हफ्तों तक कोई कार्रवाई नहीं करेगा।
प्रवर्तन निदेशालय ने maharashtra के मंत्री नवाब मलिक को मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किया है। विशेष कोर्ट ने बासठ वर्षीय मलिक को तीन मार्च तक ईडी की रिमांड पर भेजा है। ईडी ने कोर्ट में कहा कि हसीना दाऊद का बिजनेस संभालती थी। पावर ऑफ अटॉर्नी के आधार पर हसीना ने प्रॉपर्टी के राइट्स 55 लाख रुपए में मलिक को बेच दिए, जबकि उसकी मार्केट वैल्यू तीन करोड़ तीन लाख रुपए थी। विशेष कोर्ट में ईडी ने मलिक पर टेरर फंडिंग का भी आरोप लगाया है। दूसरी तरफ मलिक के वकील ने कहा कि पावर ऑफ अटॉर्नी तेईस साल और जमीन खरीदी उन्नीस साल पहले हुई है, तब मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट नहीं था। क्रिमिनल मामलों में पुरानी तारीख से कानून लागू नहीं हो सकता है। पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने चार महीने पहले मलिक पर इसी मामले का आरोप लगाया था। इसी बीच भाजपा ने मलिक का इस्तीफा मांगा है, जबकि एनसीपी शिवसेना ने इनकार कर दिया है। मालूम हो कि ड्रग्स मामले में तत्कालीन एनसीबी अफसर समीर वानखेड़े की कार्रवाई के बाद नवाब मलिक ने मुखरता से विरोध किया था। गौरतलब है कि maharashtra में ईडी के निशाने पर राकांपा प्रमुख शरद पवार से लेकर मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के करीबी मंत्री भी है। ईडी ने मार्च 2016 में राकांपा नेता छगन भुजबल को maharashtra सदन निर्माण में 100 करोड़ रुपए के मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार किया था। उन्हें दो साल जेल में रहना पड़ा। फिलहाल वे maharashtra में कैबिनेट मंत्री हैं। पिछले साल नवंबर में ईडी ने राकांपा नेता अनिल देशमुख को गिरफ्तार किया। उन पर बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वाझे के जरिए 100 करोड़ रुपए वसूली का आरोप है। संजय लीला भंसाली की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी को रिलीज से एक दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। सुप्रीम कोर्ट ने फिल्म की रिलीज पर रोक लगाने वाली याचिका खारिज कर दी है। जस्टिस इंदिरा बैनर्जी और जस्टिस जेके माहेश्वरी की पीठ ने फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी की रिलीज को हरी झंडी दी है। गंगूबाई काठियावाड़ी टाइटल पर आपत्ति जताते हुए इसे बदलने की मांग की गई थी। इस पर निर्माता ने कहा था कि आखिरी मौके पर नाम बदलना संभव नहीं है। हालांकि कल बुधवार को ही सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने संजय लीला भंसाली को टाइटल बदलने की सलाह दी थी। जस्टिस इंदिरा बैनर्जी और जस्टिस जेके माहेश्वरी की पीठ ने खुद को गंगूबाई का दत्तक पुत्र बताने वाले याचिकाकर्ता बाबूजी रावजी शाह की याचिका खारिज कर दी। शाह का आरोप है कि उनकी मां को फिल्म और किताब में एक वेश्या, वेश्यालय की रखवाली और माफिया क्वीन के तौर पर दिखाया गया है। इस पर भंसाली प्रोडक्शन के वकील अरियम्मा सुंदरम ने दलील दी कि याचिकाकर्ता ने अभी तक फिल्म भी नहीं देखी है। फिल्म में गंगूबाई की छवि का अपमान नहीं किया गया है। पीठ ने कहा है कि शाह खुद को गंगूबाई का दत्तक पुत्र साबित करने में विफल रहे हैं। भंसाली प्रोडक्शन ने फिल्म का नाम न बदलने पर दलील देते हुए सुप्रीम कोर्ट में कहा कि फिल्म का नाम बदलना संभव नहीं है, हमें सेंसर सर्टिफिकेट मिल चुका है, फिल्म का नाम पहले ही प्रकाशित हो चुका है, पूरे देश में इसका विज्ञापन भी हो चुका है। प्रवर्तन निदेशालय की ओर से कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक की गिरफ्तारी के बाद भाजपा प्रदेश राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार के खिलाफ आक्रामक हो गई है। भाजपा के पूर्व सांसद किरीट सोमैया ने कहा कि मलिक के बाद अब शिवसेना नेता तथा प्रदेश के परिवहन मंत्री अनिल परब की गिरफ्तारी होगी। सोमैया ने कहा कि ठाकरे सरकार चाहे कितनी भी दादागिरी और माफियागिरी कर ले, हम ठाकरे सरकार के घोटालेबाज मंत्रियों को नहीं छोड़ेंगे।
भाजपा विधायक नितेश राणे ने कहा कि शिवसेना सांसद संजय राउत सत्ता की लाचारी में मुंबई बम धमाकों को भूल गए हैं। मुंबई बम धमाकों को अंजाम देने वाले दाऊद इब्राहिम के भागीदार के रूप में मलिक का नाम सामने आया है, लेकिन राउत राकांपा के मंत्री नवाब मलिक को बचाने के लिए आगे आए हैं। ये एक तरीके से देशद्रोह है। नितेश ने कहा कि राउत को अब अपनी मुंबई कहने का अधिकार नहीं है। भाजपा विधायक आशीष शेलार ने कहा कि नवाब बेनकाब हो गए हैं। ईडी और एनआईए पिछले कुछ महीनों से दाऊद इब्राहिम की संपत्ति की जांच कर रही थी। इसी आधार पर मलिक के खिलाफ कार्रवाई हुई है। तो मुंबई भाजपा अध्यक्ष विधायक मंगल प्रभात लोढ़ा ने मलिक की गिरफ्तारी पर कहा कि देश में आतंकी कार्रवाइयों को अंजाम देने वाले लोगों से संबंध रखने वाले आरोपियों पर कार्रवाई सर्वथा उचित है। उन्होंने कहा कि यह दुर्भाग्य है कि गौरवशाली इतिहास रखने वाले maharashtra राज्य के एक मंत्री को अंडरवर्ल्ड से संबंध व आर्थिक व्यवहार के कारण गिरफ्तार किया गया है। एनसीबी के मुंबई जोन के पूर्व निदेशक समीर वानखेड़े से ठाणे पुलिस ने उनके खिलाफ दर्ज जालसाजी के मामले में आठ घंटे तक पूछताछ की। वानखेड़े की तरफ से नवी मुंबई में अपने रेस्टोरेंट और बार में शराब बेचने के वास्ते लाइसेंस प्राप्त करने के उद्देश्य से उन्नीस सौ सत्तानवे में कथित तौर पर जालसाजी और गलत जानकारी देने के लिए पुलिस ने यहां एक मामला दर्ज किया है। दिलचस्प बात यह है कि पुलिस ने वानखेड़े से उसी दिन पूछताछ की जब प्रवर्तन निदेशालय ने मुंबई में maharashtra के मंत्री नवाब मलिक से पूछताछ की और बाद में उन्हें धन शोधन के मामले में गिरफ्तार कर लिया। राकांपा नेता मलिक ने इससे पहले वानखेड़े पर सरकारी नौकरी हासिल करने के लिए जाली दस्तावेजों का इस्तेमाल करने सहित कई आरोप लगाए थे। मुंबई उच्च न्यायालय ने ठाणे पुलिस को निर्देश दिया था कि प्राथमिकी के सिलसिले में 28 फरवरी तक वानखेड़े के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाए। अदालत ने यह भी कहा था कि समन भेजे जाने पर जांच में सहयोग करने के लिए उन्हें शहर की पुलिस के सामने पेश होना होगा। अधिकारी ने कहा कि वानखेड़े से आठ घंटे से अधिक समय तक पूछताछ की गई। वानखेड़े ने अपने विरुद्ध दर्ज प्राथमिकी निरस्त कराने के लिए उच्च न्यायालय में याचिका दायर की है।
कनाडा में खालिस्तान समर्थकों की आलोचना करने पर एक भारतीय कनाडाई मीडियाकर्मी पर हमला हुआ है। भारत ने इसकी तीव्र निंदा की है। वहीं शिरोमणि अकाली दल के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने एडिशनल सेशन जज एस के सिंगला की कोर्ट में आत्मसमर्पण कर दिया है। तो सीबीएसई ने आज स्पष्ट किया है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार बोर्ड परीक्षाएं ऑफलाइन माध्यम से ही परीक्षा केंद्रों पर ही आयोजित की जाएगी। इसके लिए तैयारियां की जा रही है। इसी बीच बुल्गारिया के सोफिया में आयोजित तिहत्तरवें स्ट्रांजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में महिला मुक्केबाज नंदिनी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए सेमीफाइनल में जगह बना ली है। उधर बिहार में पुलिस की एक घटना ने शर्मसार कर दिया है। जानकारी के अनुसार गोपालगंज में सिर्फ दो सौ रुपए लेकर पुलिस ने शराब से लदे एक ट्रक को छोड़ दिया। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कनाडा में खालिस्तान समर्थकों की आलोचना करने पर एक भारतीय कनाडाई मीडियाकर्मी पर हमला हुआ है। भारत ने इसकी तीव्र निंदा की है। भारत ने कहा है कि ऐसी घटनाओं से विवादों को और हवा देने की कोशिश की जा रही है, जिसका भारत विरोध करता है। दरअसल पंजाबी भाषा के टॉक शो नेटवर्क के मेजबान पर ग्रेटर टोरंटो एरिया में तीन व्यक्तियों ने हमला किया। फ्रंटलाइन रेडियो के होस्ट दीपक पूंज को बुधवार को दोपहर करीब साढ़े बारह बजे तीन युवकों ने उस वक्त घेर लिया जब वो अपने स्टूडियो वाली बिल्डिंग की ओर जा रहे थे।
अज्ञात हमलावरों में से एक के पास तमंचा था, जबकि दूसरे ने पूंज के सिर पर बियर की खाली बोतल से प्रहार किया और उन्हें मुक्का मारा। पूंज ने कहा कि उन्होंने स्थानीय कानून प्रवर्तन को हमले की सूचना दी और इसकी जांच की जा रही है। हमलावरों ने उनसे अंग्रेजी और पंजाबी में बात की। उन्होंने पुलिस को उस गाड़ी के लाइसेंस प्लेट के अंतिम तीन नंबर दिए जिसमें वे सवार होकर आए थे। उन्होंने कहा कि मुझे परेशान किया जा रहा है क्योंकि मैं पंजाब से हूँ और मैं खालिस्तान का विरोध करता हूँ। इस घटना पर भारत सरकार की ओर गुस्सा जाहिर किया गया है। बता दें कि एक दिन पहले उन्होंने शो के दौरान जीटीए शहर ब्रैम्पटन में खालिस्तान के झंडे दिखाने और भारत विरोधी नारेबाजी करने की आलोचना की थी। शिरोमणि अकाली दल के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मंत्री बिक्रम सिंह मजीठिया ने एडिशनल सेशन जज एस के सिंगला की कोर्ट में आत्मसमर्पण कर दिया है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने मजीठिया को 23 फरवरी तक राहत देते हुए उसके बाद समर्पण करने के आदेश दिए थे। दरअसल मजीठिया अमृतसर पूर्व विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहे थे। इस सीट पर उनका मुकाबला पंजाब कांग्रेस प्रधान नवजोत सिंह सिद्धू से है। मजीठिया से पूछताछ के लिए जांच टीम ने समय मांगा। अदालत ने कोर्ट परिसर के एक कमरे में जांच टीम को पूछताछ के लिए एक घंटे का समय दिया। एसआईटी में शामिल एआईजी बलराज सिंह व उनकी टीम ने मजीठिया से पूछताछ की। पूछताछ के बाद मजीठिया को दोबारा एडिशनल जिला सेशन जज की अदालत में पेश किया गया। उधर मजीठिया के वकील आर एस चीमा व एच एस धनोआ व अन्य ने जमानत की एप्लीकेशन लगाई थी। उस पर अदालत ने पुलिस को नोटिस जारी कर दिया है। बता दें कि मजीठिया ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर अदालत में आत्मसमर्पण किया है। इसके बाद ही वह नियमित जमानत के लिए याचिका दे सकते हैं। कोर्ट में जाने से पहले मजीठिया ने कहा कि वो कानून का पालन कर रहे हैं, उन्हें अदालत पर पूरा भरोसा है, जो सच्चाई होगी वो सामने आएगी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई ने ऑफलाइन माध्यम से बोर्ड परीक्षाओं को रद्द किए जाने की अटकलों को विराम लगाते हुए स्पष्ट किया कि परीक्षाएं ऑफलाइन माध्यम से ही परीक्षा केंद्रों पर ही आयोजित की जाएगी। बोर्ड के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि सीबीएसई पहले ही इस संबंध में नोटिफिकेशन जारी कर चुका है कि दसवीं और बारहवीं के छात्रों की टर्म टू की परीक्षाएं ऑफलाइन ही ली जाएगी। उन्होंने कहा कि बोर्ड ने यह निर्णय सभी हितधारकों से बातचीत और देश भर में कोरोना के मामलों में आ रही कमी को देखते हुए लिया है। उल्लेखनीय है कि सुप्रीम कोर्ट में ऑफलाइन बोर्ड परीक्षा रद्द पर वैकल्पिक मूल्यांकन अपनाने की याचिका दायर की गई थी, जिसे कोर्ट ने खारिज कर दिया है। सीबीएसई द्वारा जारी परिपत्रक के मुताबिक दसवीं और बारहवीं की सत्र 2021-2022 की टर्म टू की बोर्ड परीक्षाएं 26 अप्रैल 2022 से शुरू होगी। सैद्धांतिक माध्यम से होने वाली ये परीक्षा कुल दो घंटे की होगी। इसमें छात्रों से पाठ्यक्रम से 50 प्रतिशत सवाल पूछे जाएंगे। सीबीएसई इसके लिए सभी छात्रों को परीक्षा केंद्र आवंटित करेगा। हालांकि परीक्षा की तारीखों का विस्तृत शेड्यूल अभी जारी नहीं हुआ है। बोर्ड के मुताबिक सीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट पर इसे जल्द ही जारी किया जाएगा। बोर्ड ने स्कूलों से राय मांगी है कि उनके स्कूल में कुल आवंटित छात्रों की संख्या के हिसाब से बैठाने की व्यवस्था है या नहीं।
बुल्गारिया के सोफिया में आयोजित तिहत्तरवें स्ट्रैंडजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट में भारतीय महिला मुक्केबाज नंदिनी ने शानदार प्रदर्शन करते हुए सेमीफाइनल में जगह बना ली है। उनके बेहतरीन प्रदर्शन की बदौलत टीम इंडिया की टूर्नामेंट में ब्रॉन्ज मेडल की पुष्टि हो गई है। 21 वर्षीय नंदिनी ने शानदार शुरुआत की और महिलाओं के इक्यासी किलोग्राम क्वार्टर फाइनल मुकाबले में कजाकिस्तान की वेलेरिया एक्सेनोवा को हराया। मोहाली में रहने वाली नंदिनी ने मैच की शुरुआत में अपने मुक्कों से प्रतिद्वंदी खिलाड़ी को बेचैन कर दिया और जीत हासिल की। मौजूदा राष्ट्रीय चैंपियन नंदिनी ने अब अंतिम चार चरण में जगह बनाई है। नंदिनी सेंट स्टीफन अकेडमी की ट्रेनी है। उन्होंने Guru Gobind Singh college for women sector 26 से पढ़ाई की है। अब रेलवे की तरफ से खेलती है। वो चंडीगढ़ रेलवे स्टेशन पर तैनात है। इससे पहले वो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स छप्पन में प्रैक्टिस कोचिंग लेती थी, लेकिन अभी वह खेलो इंडिया स्कीम के तहत इंडिया कैंप में प्रैक्टिस करती है। नंदिनी इससे पहले कई प्रतियोगिताओं में खुद को साबित कर चुकी है। नंदिनी ने स्कूल नेशनल में गोल्ड जीता है। पहली बार यूथ नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप में हिस्सा लेते हुए ब्रॉन्ज मेडल और दूसरी बार हिस्सा लेते हुए सिल्वर मेडल जीता है। सर्बिया में आयोजित सेवन नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। All India inter college boxing championship में गोल्ड मेडल जीता। हॉल हिसार में आयोजित हुई women elite senior national championship में नंदनी ने गोल्ड मेडल जीता था। बिहार में शराबबंदी के लिए सरकार एड़ी चोटी का जोर लगा रही है। वहीं पुलिस की एक घटना ने शर्मसार कर दिया है। जानकारी के अनुसार गोपालगंज में सिर्फ दो सौ रुपए लेकर पुलिस ने शराब लदी एक ट्रक को आगे जाने दिया। जब इसकी सूचना पुलिस के बड़े अधिकारियों को मिली तो बड़ी कार्रवाई की गई। एएसपी के निर्देश पर होमगार्ड के दो जवानों को निलंबित करते हुए उन्हें लाइन हाजिर कर दिया गया है। मामला कुचायकोट थाना क्षेत्र के बलथरी पुलिस पोस्ट की है। ये होमगार्ड के दो जवानों ने रिश्वत लेकर भारी मात्रा में शराब से लदे ट्रक को एंट्री दे दी। जिन जवानों को निलंबित किया गया उसमें विनोद मिश्रा और महेश यादव शामिल है। इस मामले में मुख्यालय डीएसपी ज्योति कुमारी की जांच के बाद ये कार्रवाई की गई है। मौके पर तैनात पुलिस पदाधिकारी और अन्य पुलिसकर्मियों की भूमिका पर भी अभी जांच जारी है। पुलिस महकमे से मिली जानकारी के अनुसार बलथरी चेक पोस्ट पर उत्पाद विभाग की टीम ने ट्रक में छिपाकर लाई जा रही 11,640 बोतल अंग्रेजी शराब जब्त की थी। गिरफ्तार ट्रक चालक ने बताया कि पुलिस पोस्ट पर दो पुलिसकर्मियों को सौ सौ रुपए यानी कुल दो सौ रुपए उसने घूस दी थी। इसके बाद पुलिसकर्मियों ने बिना जांच के ही ट्रक को एंट्री दे दी। आगे उत्पाद विभाग की टीम ने ट्रक को पकड़ लिया और भारी मात्रा में शराब बरामद की। जांच के दौरान पुलिस पोस्ट पर लगे सीसीटीवी फुटेज को भी जांचा गया था। जांच रिपोर्ट आने के बाद एएसपी के निर्देश पर पुलिस पोस्ट पर तैनात रहे होमगार्ड के दो जवानों को निलंबित कर दिया और कुछ पुलिसकर्मियों पर भी गाज गिर सकती है।
दुनिया से जुड़ी कुछ स्पेशल विस्तृत खबरें आपके लिए पेश है। रूस ने यूक्रेन पर हमला बोल दिया है। युद्ध के समय बजने वाली सायरन की आवाजें टीवी चैनलों के जरिए भारत के घरों में सुनाई दे रही है। यूक्रेन के आसमान में धुआं धुआं देख वो भारतीय परिवार घबराए हुए हैं, जिनके बेटे बेटियां वहां फंसे हुए हैं। रिपोर्टों में बताया जा रहा है कि 18,000 से ज्यादा भारतीय अब भी यूक्रेन में हैं। बहत्तर घंटे पहले यूक्रेन से भारतीयों को एयरलिफ्ट करने का ऑपरेशन शुरू किया गया, लेकिन हमले शुरू होने के बाद इसे रोकना पड़ा। आज सुबह ही खबर आई कि यूक्रेन के लिए रवाना हुई एयर इंडिया की फ्लाइट वापस दिल्ली लौट रही है।
बीते कई सप्ताह से लगातार व्लादिमीर पुतिन ये कह रहे थे कि उनकी यूक्रेन पर हमले की कोई प्लानिंग नहीं है, लेकिन गुरुवार की सुबह उन्होंने पूरी दुनिया को चौंकाते हुए हमले का ऐलान कर दिया। कुछ ही घंटों में रूसी सेना के हमलों में यूक्रेन के कई एयरबेस और एयर डिफेंस तबाह हुए हैं, लेकिन रूस को लगातार अंजाम भुगतने की धमकी दे रहे अमेरिका ने इसके जवाब में कोई ठोस कार्रवाई नहीं की है। अगर इस युद्ध में नाटो सेनाएं यदि युद्ध में उतरती है तो उसके भयंकर परिणाम हो सकते हैं और ये तीसरे वर्ल्ड वॉर की दस्तक हो सकती है। ऐसे में अमेरिका समेत तमाम नाटो देश युद्ध में उतरने से बच रहे हैं। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने धमकी दी है कि अगर नाटो या किसी अन्य विदेशी ताकत ने हस्तक्षेप किया तो करारा जवाब दिया जाएगा। पुतिन की सेना की इस भीषण कार्रवाई के बीच अमेरिकी वैज्ञानिकों ने खुलासा किया है कि रूस ने अपने परमाणु हथियारों के जखीरे को अत्याधुनिक बना दिया है। रूस यूक्रेन में युद्ध के बीच भारतीय शेयर बाजार साल के सबसे बुरे दौर से गुजर रहा है। सप्ताह के चौथे कारोबारी दिन रूस के यूक्रेन पर सैन्य कार्रवाई के ऐलान से भारत का शेयर बाजार धड़ाम हो गया है। सेंसेक्स करीब 2000 अंक या तीन दशमलव पचास फीसदी लुढ़क कर पचपन हजार तीन सौ अंक के नीचे आ गया है। वहीं निफ्टी अब 600 अंकों का गोता लगाकर 16,450 के स्तर पर आ गया है। इस भारी गिरावट की वजह से निवेशकों को करीब 8 लाख करोड़ का नुकसान हो चुका है।
रूस और यूक्रेन की जंग में अब खून भी बहने लगे हैं। यूक्रेन का कहना है कि रूसी गोलीबारी में कम से कम सात लोग मारे गए हैं और नौ अन्य घायल हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक मरियोपोल शहर में टैंक देखे गए हैं। एयरपोर्ट पर भी हमला किया गया है। यूक्रेनी सशस्त्र बलों के commander in chief lieutenant general Valery Zaluzhny ने कहा कि हम अपनी जमीन पर है, आत्मसमर्पण नहीं करेंगे, यह लड़ाई जीतेंगे। दूसरी तरफ रूस के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि रूस के हमलों ने यूक्रेन की सेना की हवाई रक्षा संपत्तियों को नष्ट कर दिया है। साथ ही यूक्रेन के सैन्य ठिकानों के बुनियादी ढांचों को नेस्तनाबूद कर दिया है। मंत्रालय ने यूक्रेन से गुजर रहे एक रूसी युद्धक विमान को मार गिराने का दावा भी खारिज कर दिया। इस बीच यूक्रेन की सेना ने कहा कि उसने रूस के पांच विमानों को मार गिराया है। यूक्रेन के विदेश मंत्री दिमित्रो कुलेबा ने उनके देश पर रूसी हमले की आक्रामकता को युद्ध की संज्ञा दी है और दुनिया भर के देशों से रूस के खिलाफ प्रतिबंध लगाकर उसे अलग थलग कर देने की अपील की है। उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया मिलकर पुतिन को रोक सकती है और ऐसा किया जाना चाहिए। दुनिया भर के देशों को तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि इस समय न केवल यूरोप बल्कि पूरी दुनिया का भविष्य दांव पर लगा है। हमले के तुरंत बाद यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन से फोन पर बात की। इस दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति ने साफ किया कि उनकी ओर से हथियारों की सप्लाई की जाती रहेगी। हालांकि उन्होंने अमेरिका या नाटो सेनाओं को यूक्रेन भेजने पर कोई बात नहीं की। ऐसे में सवाल यह उठ रहा है कि क्या अमेरिका पुतिन की रणनीति में घिर गया है? इस सवाल का जवाब देते हुए पूर्व राजनयिक विवेक काटजू ने कहा कि निश्चित तौर पर अमेरिका घिरा लगता है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन बहुत कद्दावर नेता नहीं है। इसके अलावा फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो भी मजबूत नेता के तौर पर पहचान नहीं रखते हैं।
विदेश नीति के जानकारों का कहना है कि व्लादिमीर पुतिन के यूक्रेन पर हमले के लिए यह सही वक्त चुना है। इसकी वजह यह है कि अफगानिस्तान से अमेरिकी सेनाओं की वापसी के बाद से जो बाइडन घिरे हुए हैं। आर्थिक तौर पर अमेरिका पहले जैसी महाशक्ति नहीं है। चीन और भारत ने रूस के साथ संबंधों के चलते खुद को किसी भी गुट से अलग ही रखने का विकल्प चुना है। इसके अलावा पाकिस्तान के पीएम इमरान खान तो यूक्रेन के हमले के वक्त ही रूस पहुंचे हैं। इससे साफ है कि एशियाई देशों के बीच रूस की धाक मजबूत है। इसके अलावा अमेरिका, नाटो देशों और यूरोपियन यूनियन के देशों के प्रतिबंध भी रूस को हमले से नहीं रोक पाए हैं। इसकी वजह यह है कि जिन भी चीज़ों के लिए रूस की इन देशों पर निर्भरता है, उसकी भरपाई के लिए चीन उसके साथ खड़ा दिखता है। रूस के पास परमाणु हथियारों की संख्या अब 4477 तक पहुंच गई है। रूस के पास कुल 4477 परमाणु बमों में 2565 स्ट्रेटेजिक और 1912 नॉन स्ट्रेटेजिक है। वैज्ञानिकों ने कहा कि रूस अपने परमाणु बल और उसके आधारभूत ढांचे में तेजी से आधुनिकीकरण कर रहा है। वैज्ञानिकों ने कहा कि रूस ने यूक्रेन की सीमा पर कई ऐसे लॉन्चर तैनात किए हैं जिसकी मदद से परमाणु बम को भी गिराया जा सकता है। हालांकि परमाणु बम तैनात किए जाने के अभी कोई साक्ष्य नहीं मिले हैं। अमेरिकी वैज्ञानिकों ने कहा कि रूस पिछले एक दशक से अपने परमाणु हथियारों को आधुनिक बना रहा है। रूस सोवियत जमाने के परमाणु हथियारों की जगह पर नए हथियार तैनात कर रहा है। दिसंबर 2021 में रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने बताया था कि उसके परमाणु जखीरे में आधुनिक हथियारों और उपकरणों की तादाद नवासी दशमलव एक प्रतिशत तक पहुंच गई है। इससे पहले साल 2020 में यह छियासी प्रतिशत था। पुतिन ने पिछले साल कहा था कि रूस की परमाणु सेना को अपने प्रतिद्वंदियों के साथ रफ्तार बनाए रखने की जरूरत है। गुरुवार के कारोबार में बीएसई इंडेक्स के टॉप 30 स्टॉक रेड जोन में है। सबसे बड़ी गिरावट का तमगा बैंकिंग और आईटी स्टॉक पर लगा है। इंडसइंड बैंक का स्टॉक करीब सात फीसदी टूट चुका है। इसके बाद Asian Paint, Mahindra and Mahindra, Tech Mahindra, Wipro, Bajaj Finance, HCL, Bajaj Finserv, Maruti के स्टॉक में भी चार फीसदी से ज़्यादा गिरावट रही। बाजार में बिकवाली का माहौल ऐसा है कि बीएसई इंडेक्स में सबसे कम गिरावट भी दो फीसदी की रही। रूस यूक्रेन में युद्ध का असर आज घरेलू शेयर बाजार सुबह देखने को मिला। लगातार छह सत्रों की गिरावट के बाद सेंसेक्स और निफ्टी भी आज सातवें सत्र में भारी गिरावट के साथ खुले। बीएसई का 30 शेयरों वाला प्रमुख संवेदी सूचकांक सेंसेक्स सुबह सवा नौ बजे एक हजार आठ सौ तेरह अंक गिरकर पचपन हजार चार सौ अट्ठारह के स्तर पर खुला। वहीं निफ्टी में भी भारी गिरावट देखी गई।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB NEWS के साथ। नमस्कार।